आज हम class 10 science के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि लाइट यानी कि प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन वाले पार्ट से एमसीक्यू यानी कि मल्टी चॉइस वाले प्रश्न पढ़ेंगे, जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो देखिए एनसीईआरटी science class 10 के क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं, क्योंकि ये एग्जाम की दृष्टि से भी इम्पोर्टेंट है। देखिए, तारों का टिमटिमाना किस प्रकाश की अभी परिघटना पर आधारित है, यानी कि तारे किस परिघटना के कारण टिमटिमाते हैं। तो देखिए, जो तारे जो हैं वहाँ से जो सूर्य का प्रकाश आता है तो विभिन्न परतों से, विभिन्न वायुमंडलीय परतों से होकर गुजरता है। तो अलग-अलग परतों में प्रकाश की चाल अलग-अलग होती है, अतः प्रकाश की जो अलग-अलग माध्यम में से गुजरता है तो प्रकाश की जो किरण है वह विचलित हो जाती है। इस घटना को हम क्या कहते हैं? तो इस घटना को वायुमंडलीय अपवर्तन कहते हैं। यानी कि अपवर्तन की परिघटना के कारण ही तारे टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। तो वायुमंडलीय अपवर्तन हमारा करेक्ट आंसर हुआ इस प्रश्न का। दूसरा है, गोली दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के केंद्र बिंदु को क्या कहते हैं? तो जो गोली जो दर्पण होता है उसका जो केंद्रीय बिंदु जो होता है उसको दर्पण का पोल कहते हैं, यानी कि दर्पण का ध्रुव कहते हैं। तो जो जैसे ये दर्पण है, इस दर्पण का जो सेंटर वाला जो पार्ट है ये पोल है, यानी कि ध्रुव है, और इसी ध्रुव से, दर्पण के ध्रुव से ही सभी दूरियां मापी जाती हैं। यानी कि अगला है, अवतल दर्पण द्वारा वस्तु का आभासी तथा सीधा प्रतिबिंब बनता है जब वस्तु होती है। तो देखिए, अवतल दर्पण अधिकांश जो है वास्तविक और उल्टे इमेज बनाता है, यानी कि वास्तविक और उल्टे प्रतिबिंब बनाता है। लेकिन जब वस्तु को फोकस और पी के बीच में रखते हैं तब ये जो इमेज है ये आभासी और सीधा बनाता है और वस्तु से बड़ा बनाता है। तो यहाँ पे पी तथा एफ के बीच यानी कि ध्रुव और फोकस के बीच में जब वस्तु को रखा जाता है तब जो इमेज बनता है वह बनता है आभासी और सीधा और वस्तु से बड़ा, और ये जो है अवतल दर्पण के पीछे की तरफ बनता है। तो यहाँ पे वस्तु को हम रखेंगे पी और एफ के बीच में, उस स्थिति में प्रतिबिंब बनेगा दर्पण के पीछे की ओर और सीधा बनेगा और आभासी बनेगा। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हुआ पी तथा एफ के बीच, यानी कि जो ऑप्शन जो थ्री है वह हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन थ्री। तो यानी कि पी तथा एफ के बीच में जो वस्तु को रखी जाती है तब। अगला है, अवतल दर्पण के लिए वस्तु और प्रतिबिंब का आकार समान होता है जब वस्तु होती है। तो देखिए, वस्तु का आकार समान किस कंडीशन पर होगा? जब वस्तु पर अपन सी पर रखते हैं तो प्रतिबिंब सी पर ही बनता है और वास्तविक और उल्टा बनता है और वस्तु वस्तु के समान आकार का बनता है। तो यानी कि जब वस्तु सी पर होगी, यानी कि वक्रता केंद्र पर जब वस्तु को रखा जाएगा तब प्रतिबिंब वक्रता केंद्र पर ही बनेगा और नीचे की तरफ बनेगा, यानी कि उल्टा बनेगा और कैसा बनेगा, वास्तविक बनेगा और वस्तु के समान आकार का बनेगा और दर्पण की ओर ही जिधर से किरणें आ रही उसी दिशा में बनेगा और नीचे की ओर बनेगा। तो इस प्रकार जो हमारा जो करेक्ट आंसर हुआ सी पर, तो यहाँ पे ऑप्शन जो दो है सी पर। अगला है अवतल दर्पण का उपयोग होता है, तो यानी कि अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ किया जाता है? देखिए ऑप्शन शेविंग दर्पण के रूप में, गाड़ियों के हेडलाइट के रूप में, दंत विशेषज्ञ द्वारा और उपयुक्त सभी। तो देखिए अवतल दर्पण का उपयोग सभी जगह किया जाता है, यानी कि जो डेंटिस्ट जो होते हैं वह भी दांत का बड़ा इमेज प्राप्त करने के लिए अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं और जो गाड़ियां होती है, हमारे व्हीकल होते हैं, उनकी हेडलाइट में भी और शेविंग दर्पण के रूप में भी अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर उपयुक्त सभी, यानी कि सभी में किया जाता है अवतल दर्पण का उपयोग। अगला, गाड़ियों के पीछे की दृश्य को देखने के लिए कौन से दर्पण का उपयोग किया जाता है? यानी कि पश्च दृश्य के रूप में किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो देखिए पश्च दृश्य के रूप में उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है और उत्तल जो दर्पण है यह हमेशा वस्तु का आभासी और वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनाता है, आभासी और छोटा, अर्थात उत्तल दर्पण, इसका उपयोग हम पश्च दृश्य के रूप में यानी कि पीछे की वस्तु को देखने के लिए किया जाता है, ड्राइवर के साइड ग्लास जो होता है उसमें। अगला है गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या आर तथा फोकस दूरी एफ के बीच क्या संबंध है? तो देखिए जो वक्रता त्रिज्या जो होती है आर, वह फोकस दूरी के दुगने के बराबर होती है, यानी कि जो फोकस दूरी जो होती है वह जो होती है वक्रता त्रिज्या की आधी के बराबर होती है। तो यहाँ पे जो आएगा आर जो है वो टू एफ के बराबर होती है, यानी कि फोकस दूरी का जो दुगना है, जो डबल है, वो वक्रता त्रिज्या के बराबर होता है। तो यहाँ के हमारा जो ऑप्शन है आर बराबर टू एफ हमारा करेक्ट आंसर हुआ। अगला है अवतल दर्पण द्वारा किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है? तो जो अवतल जो दर्पण है वह केवल आभासी, केवल वास्तविक, आभासी और वास्तविक दोनों, और इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो अवतल जो दर्पण है वह आभासी और वास्तविक यानी कि दोनों ही तरह के प्रतिबिंब बनाता है।
वास्तविक प्रतिबिंब यह वस्तु सी से परे से लेकर फोकस तक रखने पर, यानी कि सी से परे और अनंत और सी पर और सी और एफ के बीच में रखने पर यह वास्तविक बनाता है, जबकि सी और पी के बीच में रखने पर आभासी प्रतिबिंब बनाता है, यानी कि दोनों ही प्रतिबिंब बनाता है। 20 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या वाली किसी गोली दर्पण का फोकस दूरी क्या होगी? तो देखिए वक्रता त्रिज्या आर दी हुई है और फोकस दूरी हमें पूछी गई है, तो जो एफ जो होती है वो होती है वक्रता त्रिज्या की आधी के बराबर। तो यहाँ पे यानी कि एफ बराबर आर बाई टू हो जाएगा। तो एफ बराबर आर बाई टू करेंगे तो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा 10 सेंटीमीटर। तो एफ बराबर आर बाई टू, आर का मान हम रख लेंगे 20 सेंटीमीटर और दो से जब इसको भाग देंगे तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा 10 सेंटीमीटर। यदि हमें वक्रता त्रिज्या दी हुई है तो फोकस दूरी निकाल सकते हैं और फोकस दूरी दे रखी है तो वक्रता त्रिज्या भी निकाल सकते हैं। अगर फोकस दूरी दे रखी है तो दुगना कर देने पर वक्रता त्रिज्या आ जाती है और वक्रता त्रिज्या दे रखी है तो आधा करने पर हमारी फोकस दूरी आ जाती है। निम्न में से, निम्नलिखित में से कौन सा दर्पण सूत्र है? तो देखिए दर्पण सूत्र में धन का चिन्ह आ रहा द से धन, तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर आएगा वन अपॉन एफ बराबर one upon V plus one upon U. तो यहाँ पे जो हमारा जो दूसरा वाला जो आंसर है वह हमारा करेक्ट आंसर होगा वन अपॉन एफ बराबर one upon V plus one upon U. तो यहाँ पे सेकंड जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो वन अपॉन एफ बराबर one upon V plus one upon U, यहाँ यू है ऑब्जेक्ट की यानी वस्तु की दूरी और वी यहाँ पे प्रतिबिंब की दूरी है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा lens सूत्र है? तो देखिए lens के लिए माइनस का चिन्ह लगता है, तो जो दर्पण सूत्र है उसमें जो धन का चिन्ह था वहाँ पे माइनस का चिन्ह करने पर lens फॉर्मूला आ जाता है। तो देखिए वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U और वन अपॉन एफ बराबर one upon V plus one upon U. तो यहाँ पे हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है वही हमारा करेक्ट आंसर है। यहाँ पे माइनस का चिन्ह लग जाता है lens में, तो ये फर्स्ट जो ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट आंसर। अगला है कांच के स्लेब के ऊपर से देखने पर अक्षर उठे हुए प्रतीत होते हैं, यह किस प्रकाश की अपघटना परिघटना पर आधारित है? तो देखिए कांच की स्लेब जो होती है वो एक प्रकार का डेंसर यानी कि सघन माध्यम है और वायु जो है विरल माध्यम है। तो जब भी प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो अपने मूल मार्ग से विचलित हो जाती है।
इसी घटना के कारण पानी में रखा सिक्का उभरा दिखाई देता है, पानी में रखी पेंसिल टेढ़ी दिखाई देती है और कांच के अंदर के जो अक्षर हैं ग्लास स्लैब में वो उभरे हुए दिखाई देते हैं। तो प्रकाश का अपवर्तन के कारण ये परिघटनाएं होती हैं। तो यानी कि प्रकाश का अपवर्तन। अगला है, पानी में आंशिक रूप से डूबी पेंसिल मुड़ी हुई प्रतीत होती है, यह किस परिघटना पर आधारित है? तो यह जो प्रकाश की परिघटना है, जस्ट अभी मैंने बताया, प्रकाश के अपवर्तन के कारण, अपवर्तन के कारण ही जो पानी में रखी पेंसिल मुड़ी हुई दिखाई देती है और पानी जो है कम गहरा दिखाई देता है और जो अग्रिम सूर्योदय तथा विलंब सूर्यास्त जैसी परिघटनाएं अक्सर देखी जाती है। तो यहाँ पे प्रकाश का अपवर्तन हमारा करेक्ट आंसर हुआ इस प्रश्न का। कौन सी भौतिक राशि का कोई मात्रक या कोई इकाई नहीं होती है? तो देखिए कुछ भौतिक भौतिक राशियां ऐसी होती हैं जिनकी कोई इकाई नहीं होती है, जिनमें से हम ऑप्शन लेते हैं, उन ऑप्शन को आप ध्यान से देखें और उनमें से आपको उनकी जो किसकी भौतिक राशि नहीं है उसको आपको बताना है। तो देखिए lens की क्षमता, इसकी जो इकाई होती है डायोप्टर होती है, बिल्कुल lens की फोकस दूरी इसको मीटर में मापा जाता है, अपवर्तनांक और प्रकाश की चाल मीटर प्रति सेकंड में होती है। तो यहाँ पे जो अपवर्तनांक जो है, अपवर्तनांक म्यू बराबर सी अपॉन वी, यानी कि अपवर्तनांक की कोई इकाई नहीं होती है, तो म्यू बराबर सी अपॉन वी. और यहाँ पे पानी का जो अपवर्तनांक होता है वन पॉइंट थ्री थ्री होता है और अलग-अलग जो पदार्थ होते हैं उनके अपवर्तनांक का मान अलग-अलग होता है। तो इस प्रकार हीरे का अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे अपवर्तनांक की जो ऐसी राशि है जिसकी कोई इकाई या कोई मात्रक नहीं है। निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तो देखिए निर्वात में जो प्रकाश की जो चाल होती है सबसे ज़्यादा होती है और उसका मान जो होता है तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, यानी कि एक सेकंड में तीन इंटू टेन की पावर आठ मीटर चलती है प्रकाश की जो चाल है वह निर्वात में। तो थ्री इंटू टेन की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड निर्वात में प्रकाश की चाल। Lens की क्षमता का एसआई मात्रक है, तो जो lens की जो क्षमता है यानी कि पावर ऑफ lens, उसका एसआई मात्रक होता है डायोप्टर। तो यहाँ पे वाट जो है शक्ति का मात्रक है, जबकि डायोप्टर जो है वह lens की क्षमता का मात्रक होता है।
P बराबर वन अपॉन एफ। उत्तल दर्पण में किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है? तो उत्तल दर्पण हमेशा आभासी प्रतिबिंब बनाता है और वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनाता है और इसका उपयोग हम पश्च दृश्य के रूप में करते हैं, उत्तल दर्पण का उपयोग। तो यहाँ पे यह केवल आभासी प्रतिबिंब बनाएगा और हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनाता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा जो फर्स्ट जो ऑप्शन है केवल आभासी, यह करेक्ट आंसर हुआ इस प्रश्न का। तो यह जो है उत्तल दर्पण हमेशा आभासी प्रतिबिंब बनाता है। स्नेल का नियम किससे संबंधित है? जो स्नेल का जो नियम है यह अपवर्तन की परिघटना पर आधारित है। तो यहाँ पे देखिए प्रकाश के परावर्तन से, प्रकाश के अपवर्तन से, उपयुक्त दोनों में से और इनमें से कोई नहीं। तो जो स्नेल का जो नियम है sine I upon sine R बराबर कांस्टेंट, यानी कि साइन आई और साइन आर का मान हमेशा स्थिर होता है, कांस्टेंट होता है। तो यही स्नेल का नियम है। तो यह अपवर्तन की परिघटना पर आधारित है, यानी कि अपवर्तन पर आधारित है, तो प्रकाश के अपवर्तन से संबंधित है स्नेल का नियम, यानी कि प्रकाश के अपवर्तन के लिए स्नेल का नियम लागू होता है, न कि परावर्तन के लिए। तो यानी कि जो ऑप्शन जो बी है वह हमारा करेक्ट आंसर हुआ इस प्रश्न का। तो ऑप्शन बी पर टिक लगा दीजिए, प्रकाश के अपवर्तन। किसी उत्तल lens की क्षमता दी हुई है टू डी, यानी कि उत्तल lens की जो क्षमता जो होती है प्लस में होती है, इस lens की फोकस दूरी क्या होगी? तो देखिए P बराबर वन अपॉन एफ होता है, तो F बराबर वन अपॉन P, जब हम इसमें मान रखेंगे तो यहाँ पे मीटर में आता है ये, तो P बराबर वन अपॉन एफ, एफ बराबर वन अपॉन पी, तो यहाँ पे F बराबर वन अपॉन पी रखेंगे, P का मान हम जब टू डी रखेंगे यानी कि टू मीटर रखेंगे तो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव मीटर, और इस मीटर को जब सेंटीमीटर में बदला जाएगा तो हमारा जो करेक्ट आंसर आ जाएगा आधा मीटर यानी कि पचास सेंटीमीटर। तो यानी कि जो ऑप्शन जो दो हैं पचास सेंटीमीटर हमारा करेक्ट आंसर हुआ इस प्रश्न का। तो यानी कि ऑप्शन जो बी है पचास सेंटीमीटर यानी कि ज़ीरो पॉइंट फाइव मीटर बराबर पचास सेंटीमीटर, यह हमारा करेक्ट आंसर। और lens की जो क्षमता होती है वो डायोप्टर में होती है। ओके।